काया हैं आज स्टुर्ड करके लिए वाले बच्चों के लिए हज पूरा इस वीडियो में डिस्कुस्ट करेंगे तो आप ये वीडियो अपने घंट Um से भी यूज कर सकते हैं क्योंकि हम मैं 2023 को ही ध्यान में रखते हुए वीडियो बना रहें लेकिन अगर किसी को रिवीजन करना है नवंबर में एक्जाम दे रहा है तो वह भी से यूज कर सकता है अब आपका कोशन होगा कि सर मैं एटेम्ट के लिए दो जो अमेंडमेंट आती है वह 31 अक्टूबर तक आती है तो ये वीडियो जो हम रिकॉर्ड कर रहे आज हम 16 अक्टूबर की देट को रिकॉर्ड कर रहे हैं ठीक है न तो हमने जितनी amendment अभी तक आई है उन्हें consider कर लिया है और अगर कोई announcement आईकी तो वह को बाद में हम आपको अमेंड्मेंट के थूप बता देंगे लेकिन आप इस अमेंड्मेंट के चक्कर में डिले मत कीजिएगा आप मैं अटेम्ट वाले भी से देख सकते हैं तो जब हम बात करते हैं कंपोजिशन स्कीम की सर्य सटरी मैटर्यल कौन सा यूज़ कर तो हमने यह At UN video कि इसकेंदधर अगर कुछ घलती होगी तो वह भी ढता देंगे कि इसकें अंदर क्या गलति हैं जिससे कि आप गलत ना करो और मिल्ट इसंने उप्धेट्स हैं वह भी आपको बता देंगे क्जा क्या अदेट से तो आप ICI की website से यह study material download कर सकते तो जब बात करते composition scheme इसके लिए हमारा section होता है section 10 तो अगर आपको ध्यान हो जब मैंने आपको पहले classes में बताया था तो हमारा charging section होता था section 9 जिसके अंदर लिखा होता था कि charging section यह बताता कि किसके ओपर GST लगेगा कैसे लगेगा तो जो हमारा मेन section है charging का वह section 9 लेकिन जैसे कि तुम्हें पता है कि हिंदुस्तान में scheme को बहुत पसंद किया जाता है ठीक है अभी दिवाली की shopping करने जाएंगे क्या scheme चल दिए अरे कुछ नहीं scheme लाए हो गया तो इसकीम बड़ा पसंद किया जाता है तो इसी तरीके से जब GST आया तो लोगों ने इसका विरोध किया और गोर्मेंट को भी पता था कि इसका विरोध होगा क्योंकि इसमें number of returns बहुत जादा है है complications बहुत जादा है तो गोर्मेंट ने क्या करा एक section डाल दिया section 10 और उसका नाम डाल दिया composition लैवी और कई लोग इसे बोलते है composition scheme तो जैसे scheme होता है तो हमारे कान खड़े हो जाते पता नहीं क्या scheme है जरा सुनतो ले लेकिन यह जो scheme होती है उसमें कुछ प्लस भी होते हैं कुछ माइनस भी होते हैं जैसे कि मैं बताओ कि मैं एक दुकान पर गया कपड़े लेने मुझे एक share purchase करनी थी उन्होंने का सर इसकी ही मैं मैंने का क्या कहरे सर आप अगर 5000 तक की होगे ना तो यह benefit हो जाएगा तो कई बार ऐसा होता है कि लेने जाते एक चीज और मिल जाती है कई चीज तो इसकी मोना हमेसा ध्यान से समझना चाहिए कंडिशन एपलाई लिखा रहता है नीचे तो यहां पर यह जो पोजिशन इसकी में इसे भी आप ध्यान से समझना यह इसकी अब आप देखो मैं जहां पर शर्ट पसंद कर रहा हूं वह कहारा सर्य इसकी मिन कपड़ों पर नहीं है यह तो न्यूराइवल पुराने वालों पर है तो इसका मतलब क्या हो गया कि इसकीम हर वेक्ति के लिए बैनेफिट नहीं होगा इसकीम का बैनेफिट हर वेक्ति नहीं उठा पाएगा और गौवर्मेंट ने जो इसकीम बनाई है तो यह बात आप समझेगा कि गौवर्मेंट को इसकीम से थोड़ा सा नुकसान हो रहा होगा आपको पता है जब दिवाली चलेगी तो हम भी डिसक को जले तो सर गौवर्मेंट नुकसान होता है और गौवर्मेंट यसकीम से देती क्यों और गौवर्मेंट की मजबूरी और की कि जो हें सब्सक्राइस के नहीं तो हमारे को तो थियोरी में एक्जाम तो पास करने है साथ में प्रेक्टिकल में यह भी समझना है कि यह स्कीम किसके लिए बैनिफिट होगी या नहीं कौन इसके लिए इलीजिबल है कौन नहीं और इसकी कंडिशन्स क्या है ठीक है न तो इसी तरीके से दो चार्जिंग सेक्शन एक समझ लो एक तो सेक्शन नाइन तुमने पढ़ लिया जिसमें जीएस्टी नॉर्मल लेट से लगता है सारी चीद नॉर्मल होती है लेकिन इसकीम के अंदर सब कुछ लगोगा समझ मुएं मेरी बात या नी तो आप हमें इस-स्कीम को समझना है तो यह-स्कीम किसमें लिखिव यह सेक्शन 10 में तो यह याद रहेगा आपको eret नाइन चार्जिंग सेक्शन 10 कं पॉजिशन इसकीम तो जब यह compostation lenvy बहो या compostation scheme बोलो इसे जो मर्जी बोलो अब इस scheme के अंदर कहा गया जाता है पूरा पहले bare act पढ़ेंगे समझेंगे क्या कहता है यह कहता है notwithstanding anything to the contrary contained in this act but subject to the provision of subsection 3 and subsection 4 of section 9 सर यह समझ नहीं आ रहा मत समझो अगर नहीं समझ आ रहा तुम्हारे को यह कहता है कि वैसे तो पूरा जीस्ट सेक्शन 9 गई साप से चल रहा है लेकिन हम section 9 को overrule करते हैं क्या करते सेक्शन 9 को overrule करते हैं ठीक है लेकिन पूरे section 9 को overrule नहीं कर रहे हैं जब आप section 9 पड़ोगे तो section 9 की वीडियो में हमने आपको बताया है कि section 91 है charging section section 92 है जो कहता है कि वह पेट्रो प्रोड़क्स पर जीस्टी future date से लगेगा और section 93 और 94 RCM के किसके और अगर मैं बात करू section 95 है ठीक है ना ओला उबर के लिए याद आ रहा है पूरे section 9 तो यह कह रहा है हम पूरे section 9 को overrule नहीं कर रहे हैं किसका ध्यान दख रहे हैं subject to 93 और 94 कि 93 और 94 तो तुम्हें लगे गई अगर तुम्हारे ओपर reverse स्कीम से आपको टैक्स देना होगा अगर किसी पर 91 लगे इसका मतलब क्या है वो नॉर्मल तरीके से चल ला है और अगर मैं इंदुस्तान की बात करूं तो 90 परसेंट रजिस्टेशन 80 परसेंट रजिस्टेशन आपको नॉर्मल स्कीम ही मिलेंगे इसमें कितने होंगे 10-20 परसेंट होंगे तो यह वाली लाइन के लिए हुई या नहीं हाजी कि हम section 10 के अगरा हम 9 को ओवर रूल कर रहे हैं लेकिन किसे ओवर नहीं कर रहें 3 और 4 को क्योंकि हम रसेंगे बाद में चर्चा कर लेंगे इसकी क्या है रजिस्टर पर्सन किसके लिए बोला गया कि यह composition इसकी इंवल होगा जो रजिस्टर पर्सन है मतलब कि यहां पर सुनों जब कोई व्यक्ति रजिस्टर हो के आएगा उससे बोलेंगे कि तेरे पास दोप्सन है नॉर्म परजन हुज एग्रिगेट टर्न ओवर इंद प्रिसीडिंग फिनेंशल यर डिड नोट एक्सिड फिप्टी लेकिन पहले रेस्टिक्शन लगा दी पता चले अंबानी भी आके यह ना कहते कि मेरे को भी कम पोजिशन इसकीम दो तो इसे क्या बोला गया कि अगर तुम्हारी टर्न ओवर पिछले साल में कितने रुपे से उपर नहीं जा रही है मतलब कि छोटे वैपारी हो क्या हो जी छोटे वैपारी हो तो तब आप कम पोजिशन इसकीम ले सकते हो अब एक वेक्ति क्या मूर्ख बना रहे हो हम रजिस्टेशन का चेप्टर पढ़कर आये हैं रज प्चालिस लाग तक खुट्स बेकते हो कितने घुट्स बेच रहे हो सर तो तुमहें रजिस्टेशन ही नहीं लेना और का मिलेंट ने जब हए था 2017 में तो लो में लिखा था कि वही 50 लाग तक वाले ही composition scheme लेंगे लेकिन government को ये भी पता था कि हो सकता है कई states इसका विरोध करें कई लोग ये कहें 50 लाग क्या होता है भाई कम से कम 1 करोड तक तो दो कम से कम 1.5 करोड तक तो दो जिससे कि हम composition scheme का सही से use कर सके तो इन्होंने क्या करा था कि सुरुवात में turnover क्या लिख्यों थी 50 लाग और यहां पर प्रोविजों में एड कर दिया था क्या कर दिया था जी प्रोविजों में एड कर दिया था कि डेट गोवर्मेंट में बाई notification increase the set limit of 50 लैक कि यह जो लिमिट है 50 लाग की से बढ़ा सकती है ठीक है to such higher amount कि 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 अमाउंट तक कुछ अमाउंट बढ़ा सकती है लेकिन डेड करोड से उपर नहीं जाएगा क्या नहीं जाएगा भाई डेड करोड से उपर वह अमाउंट नहीं जाएगा तो इसका मतलब composition scheme को initially start किया गया 50 लाग तक और उसके बाद क्या बोल दिया गया कि अगर तुम्हारी turnover पिछले साल में कितने लाग रुपे तक है देड करोड रुपे तक है तो आप composition ले सकते हो और डेड से उपर आप जाओगे नहीं बात किसमें लिख दी section और अगर आपको डेड से उपर कराना है तो फिर पहले इस section को change करो तब बात करना तो इन्होंने यहां पर section में लिखी डेड तो क्या हर जंगा डेड है तो answer मैं आपको बता देता हूँ government ने क्या करा notification निकाल कर लाई 2019 में कब लेकर आई 2019 में notification लाई और इस limit को पचास से बढ़ा कर कितना कर दिया डेड़ करोड कर दिया कि भाई composition की limit कितनी होगी डेड़ करोड लेकिन कुछ states कहने लग गई अरे भाई अगर तुमने हमारे यहां डेड़ करोड कर दी तो हर वेक्ति किसमें चला जाएगा composition में चला जाएगा हम यह नहीं सह सकते हैं क्योंकि मैंने क्या बोला composition से government को फायदा या नुक्सान गौर्मेंट को नुक्सान लेकिन government की मजबूरी है इसे apply करना समझ में आ रहा या नि government hospital चलाने से government को फायदा या नुक्सान नुक्सान है लेकिन फिर भी government चलाती है लेकिन वहाँ पर डॉक्टरों को बता देती है कि तरीके से बात नहीं करना है डरा कर रखना हिने कि यह जादा से जादा बाग जाए प्राइवेट में ठीक है ना लेकिन चाहती क्या है government इच तो इसी तरीके से composition इन्होंने डेड़ करोड कर रखी है तो कुछ states कहने लगए कि अगर हमारे पास भी तुमने डेड़ करोड कर दी तो हर व्यक्ति ना भाइसा composition में चला जाएगा हमें चाहिए कुछ व्यक्ति रेगुलर में भी आई जिससे ज्यादा टेक्स आए तो कुछ states अगर मैं दिल्ली यूपी की बात करूं तो दिल्ली यूपी बहुत बड़ा है गोवर्मेंट यह सोचेगी अरे चल दस लाग रिजिस्टेशन है आठ लाग नोर्मल हो गए दो लाग composition वाले हो जाएंगे लेकिन अगर मैं बात करूं ऐसी स्टेट्स की जो नागा ल हो जाएगा कम हो जाएगा तो उन स्टेट्स ने अपनी लिमिट कितनी रखी है 75 तो आपको स्टेट वाइज कोश्चन भी आ सकता है कि यह स्टेट वाइज कोश्चन आप से पूछ सकते हैं कि वह किस स्टेट में composition की क्या लिमिट है तो अगर मैं आपको बता दूं यहां प इंआं और पाच्य स्टेट आसी हैं जिनका अपना इत्यास है ठीके क्या कि लीजा में बात कर लेते कि स्की 580 यहां पर सिवचे नाराज लोते हैं यह नहीं हो जाते हैं हां trembling स्ब्समिर तो इन्होंने क्या भी अपने पास न लोग बाग कम है अपने को न 75 लाग 75 से उपर उन्हें क्या करतो नॉर्मल दूसरी स्टेट कौन सी अपनी तिक है न में घाल ले अब आज़ो यह वाले तो यहां पर की जो स्टेट्स है इन्होंने क्या बोल दिया कि अपने को समझी नहीं आती कौन कौन सी स्टेट्स आ गई अपनी में घाल ले अरुणाचल पर दे सिक्किम त्रुप्रा मिजोरम मनीपूर नागलेंड यह नौर्थ इस्ट की जो स्टेट है उसने का अपने तो है सब्सक्राइब यह नौर्थ इस्ट की स्टेट आए तो समझ जाना कि यहां पर डेड़ करोल लिमिट नहीं है यहां पर कितनी लिमिट है 75 राक अब आपको के सर्णोर्थ इस्ट में तो असंभी आता है नौर्थ इस्ट में तो क्या आता है असम का साइज देख लेना चोटा यह बड़ा असम बड़ा है उसने का नहीं अपने को डेड़ चलेगा तो अगर यादो तो मैंने तुम्हें एक चीज बताई थी इस्पेशल कैटेगरी स्टेट्स क्या बताया था तो आप महां से भी ठीक है ना यह चीज समझ सकते हो कि स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में लिमिट कितनी थी 75 लाक लेकिन सारी स्पेशल में नी तो इन दोनों ने मना कर दिया इनके लिए कितनी है और बाकियों के लिए क्या है 75 तो आप यह 8 स्टेट याद रख लोगे भाई हां बोलो किलियर है एक्जाम में दे दोगे तो नोर्थ इस्ट में तो यहां पर अगर आप सिंप्लिसिटी से समझोगे कि जो चोटी स्टेट्स है वहां पर लिमिट कितनी है 75 जाम बढ़ी है वहां पर कितनी है डेड़ किलियर हो गया वाला मेरा कंसेप्ट तो मैंने आपको नक्से पर भी दिखा दिया कि भाई कौन कौन सी स्टेट्स की हम यहां पर बात कर रहे हैं समझ आ गई पूरी बात चलिए अब हम आगे की बात करते हैं कि आगे क्या कहानी क है उसके पारे में जरा एक बार समझ लू लू थिक ऑ पहला वाला के रहे लिमिक कि लिए रहा नहीं ma लेकिन यहां पर क्या लिख्खा है कि प्रिसीडिंग इस पर प्रैक्टिकल कोश्चन भी आपको पढ़ने हैं अब यहां पर इन्हों ने यह तो समझ में आ गया कि अपने को टर्न ओवर कम रखनी है अगर कम पोजिशन में जाना है अब इन्होंने का बैनेफिट क्या होगा बैनेफिट तो बताओ कि बैनेफिट क्या होगा तो इन्होंने का बैई देखो तुम सेक्शन नाइन में कितना टेक्स देते थे section 9 का अगर तुम पर charging section लगा दे तो तुम कितना tax देते थे सर ये तो tax तो depend करता है community पे 5% भी होता है 12 भी होता है 18 भी होता है 28 भी होता है तो इन्होंने क्या बोला जो composition में होगा उसे ना तो 5 देना ना 12 देना ना 18 देना ना 28 देना तो सर कितने प्रसेंट देना यह एक परसेंट क्या रहा है क्या रहा है सिर्फ एक परसेंट देना है और कुछ देनी नहीं बंदा खुश बंदा खुश तो इन्होंने का भई tax rate कम होता है composition में क्या होगा जी tax rate कम होता है तभी तो इसका यहां मतलब है इसकीम तभी तो मतलब है न इसकीम तो इन्होंने क्या बोला यार अगर कोई वेक्टी ए डेड़ करोड़ वाले कितने वाले डेड़ करोड़ वाले 75 लाग वाले कितना नुक्सान कर लेंगे अपने को अगर यह composition scheme RELIANCE को देदो टाटा को देदो तो नुक्सान जाद होगा ना तेका ना यह डेड़ करोड़ वाले क्या नुक्सान कर लेंगे चलो देने दो तो इन्होंने क्या करा चोटे लोगों को यह scheme दी किसे दी चोटे लोगों को और क्या लिखा कि जिनकी लिमिट 50 लाग 50 लाग का कोई relevance नहीं है लेकिन section में अभी भी कितना लिखा हूँ है पचास लाग लेकिन प्रोवीजों में क्या लिखा हूँ है आप इसे बढ़ा सकते हो ठीक है में और यहां पर लिखा है में जबर्दस्ती नहीं है इसकी में जबर्दस्ती नहीं है तुमें एक शेट लेकर आजाओ दुकाम से महेंगी पड़ेगी बात कदर कि अबर्दस्ती नहीं है इच्छा है तो लेना नहीं तो कोई बात नहीं में आप टू पे इन लिए ओफ टेक्स पेबल बाई हिम अंडर सेक्शन 9-1 किसके बदले में जो आपको 9-1 का टेक्स देना होता है पाद बारा ठारा ठाइस उसके बदले में आप दे सकते हो एन अम रूल नंबर 7 इन्होंने का कि भई जो हम रेट बताएंगे वह आपको रूल में बताते रहेंगे अभी हम सेक्शन में नहीं लिख रहें तो कई लोगोंने बोला भई रूल में तो तुम 50% भी लिख सकते हो तो सेक्शन में यह लिखकर बता दो किससे जादा नहीं होंगे तो इन्होंने क्या लिखा बट नो टेक्सीडिंग लेकिन किससे जादा नहीं होगा वन परसेंट क्या लिखा जी वन परसेंट ओप दा टरनोवर इने स्टेट और टरनोवर इने यूनियन टेरिट्री इन केस ऑफ मैनुफेक्चिरर तो यह जो कंपोजिशन स्की में कई लो से लिखा होगा तो मैसिम् इंग एकक शिचेशनम में कितना लिक्चता लेकिन फाइन ते लेकर लेकिसमे डिफाइप लिखा ओगा dua Bin रूल में समझा आया नहीं आया ठीक केई इसके बाद इन्होंने क्या बोला कि यह जो क्मपोजिशन इसकीमे गुवर्मेंट लेकर आय। इसके लिए लेकर आय अब में में शाजते हैं हम रेश्टोरेंट हैं क्या हैं है अगर तुम पनीर की सब्धी लाते हो ठीक है ना रेस्टॉरेंट से क्या लेकर आई सर्वीस और अगर तुम पनीर ख रही det Cuando Dubai जिसे टो तो doe लारे निविगे तो रेस्टॉरेंट चाहoten जाता है सर्विस तो इनिशियली यह स्कीम सिर्फ गुड्स के लेती लेकिन सर्विस वालों ने का नहीं बाई जाब अपने को भी अर्जेस्ट करो ना थोड़ा तो गॉर्मन ने का ठीक है तुम भी इस स्कीम में आ जो और बोला एक एक परसेंट देदे हम भी कहरें नहीं पागल होग भी आ सकते हैं तो जो यहीं खीन आ लेकिन यहीं तो जिसी तरीके से सारह टेет यहीं थमोर्लों स्वालेंगे कि अगर कोई या तो मैनुफेक्टरर होगा या सर्विस वाला होगा सिर्फ रेस्टोरेंट सर्विस और कोई सर्विस नहीं ठीक है ना लिखा वा इन्होंने इन मेकिंग सप्लाई रेफर्ट तो लो प्रग्राफ शेडियूल तो जब आप इसे पढ़ोगे तो इसके अंदर निकल कर आएगा रेस्टोरेंट सर्विस कोन सा निकल कर आएगा रेस्टोरेंट सर्विस आप चाहो तो पढ़ना देख सकते हो इसके बाद बाकी कोन लेगए ट्रेडर तो उन्होंने क्या भोल उसके लिए क्या लगेगा याश पर तो मदले हा पर सेंट चिछ इह पर टेस्ट विसटेंट celebrate इन्हों ने बोला कि रव्यक्ती हो है ना हर व्यक्ती पहले कि abbiamo किव और इसके अलाव हुआ इन्हों कि कुछ रेस्ट्रिक्षण आपको फोलो करनी पड़ेगी जो आगे आप सब्सेक्षिंट टू में पड़ोगे ठीक है न वह रेस्टिक्शन आपको फोलो करनी पड़ेगी तो यहां तक क्लियर हुआ हाँ अब उसके बाद होता गया था एक बड़ी समस्य खटी हो गई बड़ी समस्य क्या ही खटी हो गई इस ची ट्किन तेन यह सर्वीज भी दे रहा होता है और कई बार जो उसमें मेटियल लगता बटन धागा-गर से थोड़ी मंगाता है पूंत बड़ी होता है साथ में लेकिन मेली क्या दे रहा होता है सर्विज ठीक है अगर मैं बात कर लूँ एसी रिपेर वाले गी गी इसी रिप जब आरो एक कर रहा है किया इसेल्स कर रहा है चारे में चानाल की तो मैं औरorg तो एक परसेंट टेक्स दूंगा शान की जिंदगी तो अब हुआ गया कि जैसे आरो ये बेच रहा था तो मैंने कहा कि इससे मज़े लिए जाए इससे मां आए जाएगा पांशोर फ्राइख अरग में लेजार अजाए ऑब तो अब तू कम्पोजिशिश्ळ शीम किसके लिये ती और तूने मुझे क्या देदी शर्वीज भी दे दी तूने मुझे क्या देदी सर्वीज भी देदी उसे कि यह सर्विज तो 293 एम यह सर्विज दे पारा था क्योंकि श्रिफ यार कही नहीं गलती होगी को जो एक ती घुट्स नहीं बेच रहा है हो सकता है वह मेजर ली गुट्स बेचता हो लेकिन कभी कभी थोड़ी बहुत सर्विस भी देता हो इन्हेरेंट पार्ट है या निये बोलो, तो government ने खाए ठीक है यार, जात तू service भी दे दिया, लेकिन ओकात में रहे, उसने खाए ओकात में रहने का मतलब गया, उसने खाए पढ़ ले, उसने क्या लिखा, हम ने पहला provision आपको समझा दिया, ठीक है, second provision में क्या लिखा, that a person who opts to pay tax under close A close B or close C ABC हमारा क्या manufacturer service restaurant वाली C other traders क्या बोला provided further that a person who opts to pay tax under close A B or C में supply service क्या लिखाई जी कि तुम service भी supply कर सकते हो ये पहले नहीं था प्रोविस हो ये बाद में एड हो कितनी supply दे सकते हो उन्होंने का service की supply भी दे सकते हो other than those restaurant वाली service को छोड़के क्योंकि वोता लगी है of value not exceeding 10% of the turnover कि आप जो service दोगे वो किस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए आपकी turnover से 10% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए in the preceding financial year और 5 lakh rupees whichever is higher इसे example से समझते हैं एक व्यक्ति की turnover है 40 lakh कितने की turnover है 40 lakh सर 40 lakh तक तो registration ही नहीं है ठीक है ना ठीक है चलो माल लो हम इसे यहाँ पर कितनी कर देते हैं ठीक है 40 ही माल लो तो ठीक है example उसी से set होगा क्योंकि कई जंगा पर तो goods की limit कितनी है BC है ना 4 lakh ओर पाच 25 zeg whicheveriniz higher अगर आप 40 lakh Left का business कर रे हो तो आप कितने तक की 서वीश दे सकते हो चारcreat Ó 5 monit Get Frei up अगर आप 20 कर रे हो तोesperat की दे सकते हो जोड़ अगर 3050 का कर रहे हो तो कितने तक की दे सकते हो 5 latte Direct अगर 60,00,00 का कर रहे हो तो कितने तक की दे सकते हो पाच नी 6,00,00, तो यहां पर आपसे कोशन पूछा जा सकता है कि एक ठीकर रामू है आरो लगाता है यहां कर रहा है लेकिन उसे सर्विस का काम भी मिल गया तो क्या वो कंपोजिशनी स्कीम में सर्विस दे सकता है यह दे सकता है लेकिन उकात में रहके 10 परसेंट और 5,00,00, पर पचास लाग से नीचे होगा तो पाची लाग बैठेगा और पचास लाग से उपर होगा तो फिर पाच लाग को शोड़ देना अगरी करना मेरी बास से समझ में आ गई इतनी तो इन्हों ने क्या बोला इनीशियली पहले एक सर्विस को लेकर रहे रेस्टूडेंट को फिर दुबार क्या बोलो चल कोई बाट नी गुट्स के साथ थोड़ी सर्विस चलेगी ठीक है न गुट्स के साथ थोड़ी सर्विस चलेगी इसकी एकस्प्लेनेशन में आपको बाद में बताऊंग ऑफ पहले पूरा section एक बार रिट करो पहले बार यहां तक किलियर हुआ अब इन्होंने का कि तू composition में आतो गया देख definitely लेकिन ना कुछ हमारी शर्टे माननी पड़ेगी क्या करनी पड़ेगी कुछ हमारी शर्टे माननी पड़ेगी हमने का पता हूँ भाहि क्या सर्टे माननी है उसने का sub section 2 में सर्टे लिखिये स Quan तो इन्होंने क्या लिखा कि the registered person shall be leasable to opt under subsection 1 कि subsection 1 में अगर तुम composition लेना चाते हो तो आप हमारी कुछ सर्ते मानो save as provided in subsection 1 he is not engaged in supply of service ठीक है न he is not engaged in the supply of service पहले ही बोल दिया कि उपर जो आपने service बोली है ठीक है लेकिन इसके अलावा आप किसमें involved नहीं होगे service में तो मैं लगा चार्टर अकाउंटेंट composition scheme ले सकता है क्या बोलो answer is no, answer is मैंने का भाई वो आरो वाला भी तो दे रहा था उसने का यार वो उसके business related थी और कितने तक की दी 5 लाग तक की लेकिन अगर आप service में specially deal कर रहे हो तो आप नहीं ले सकते हैं तो ना chartered accountant ले सकता ठीक है ना कपिलियन ले सकता है क्या मैं भी तो teaching कर रहा हूँ नहीं ले सकता अगर मेरे को composition scheme दी जाए तो सबसे पहले मैं ही लूँगा अगर तुम service में deal कर रहे हो तो आप composition अरे सर वो उपर ले तो रहा है उसे चोड़ो उसका main business क्या है तो main business goods का है वो उसके part में दे रहा है लेकिन अगर आप यहां पर सिर्फ service में deal कर रहे हो तो नहीं तो save as provided in subsection 1 मालब जो subsection 1 है वो service तो दे सकता है लेकिन उसके अलावा आप service वाले व्यक्ति को नहीं कर सकते है समझा है या नहीं बोलो उसके बाद इसने क्या बोला तीक है he is not engaged in making interstate outward supply of goods or service कि रहा है व्यकात में रहना है अगर आप composition में तो पिंजिरे में रहो किसमें रहो मतलब अपनी state में रहो किसमें रहो अपनी state में रहो आप दूसरी स्टेट्स में तो दूसरी स्टेट से एक्जाम में कुश्यन आएगा कि एक कंपोजिशन डीलर है उसने दूसरी स्टेट से परचेज कर लिए इन्वर्ड सप्लाई कर ली तो कि यहां पर लगाम लगाई है आउट वर्ड सप्लाई तुम नहीं कर सकते हो समझा गई यह वाली चीज यानि तो पहली रेश्टीशन बताई कि सर्वीस नहीं कर सकते दूसरी बात क्या बोला जी इंटरिस्टेट नहीं कर सकते हैं सर्वीस गौशर्मेंट ने क्यों अगली चीज इन्होंने क्या बोला अभी मैंने भी पॉइंट नी पड़ाया पड़ातो आपको तीसरा पॉइंट क्या बोला कि भाई आपना e-commerce operator के थ्रू कुछ भी माल नहीं सेल करोगे कौन सा e-commerce operator जो की टीसेस काटता हो ठीक है ना तो आप फिलिप काट आप इसके थ्रू माल नहीं बेचोगे क्लियर हुआ हैं यहां तक समाज आई इसके बात क्या गाता है अब एक विख्ति था जो तमाकू बनाता था तुमने सथनाए है ठीक है चैनी खैनी स्वागत तंबाकू क्या जी सुना है नहीं सुना है अगे जो स्वागत तंबाकू बनाते थे अब तुम्हें क्या लगता है तंबाकू पर कितना जी एस्टी रेट होगा जो ऊट्ठाइस परसेंट पतानी पिलस पतानी क्या क्या होग अब कि दो लोग खैनी मसले और बात करें देख रहा है ना थे तुम्हागत तंबाकू पर जी स्टी कर दिया एंथाइस पर जी एस्टी लिए अब स्वागत तंबाकू महघ़ा हो जाएगा उस ने कर अब तो स्वागत त्मागों वाला सुनना कर नहीं मैं क्या करूँगा ना कम पोजीशन वाजाएगा अब जैसे अपने घरवालों के शबके नाम पैन नंबर से अलग अलग कंपोजीशन ले लूगा लेकिन बिनोद को दिक्कत नहीं होने दूंगा इसे ठीक है इसे थाइस परसेंट नहीं तो प्रोड़क्ट हो जाएगा में तो मौतीजी ने क्या बोला कि ऐसा करो ऐसा लिख दो कि कुछ प्रोड़क्स ऐसे होंगे जो कंपोजिशन में जाई नहीं सकते तो इन्होंने क्या लिख गा की जो भी वीक्ति मैनुफेक्चिरर होगा यह किसके लिए मैनुफेक्चिरर के लिए ठीक है यहाँ पर ट्रेडर्स के लिए किसके लिए मैनुफेक्चिरर के लिए कि He is not manufacturer of such goods as may be notified by the government on the recommendation of council की गोर्मेंट को जहां भी लगा इसकी मैनुफेक्च को नुक्सान कर सकते हैं तो यह उसमें लिस्ट में एड कर देगी और यह लिस्ट टाइम-टू-टाइम चैंज होती रहती है तो इसका मतलब अगर आप कम्पोजिशन में हो इंटर स्टेट नी जा सकते भाई है एंटरशनी कर सकते क्यों कर्सकते और जो बैन गुट्स है कोने जी बैन गूट्स बैन गूट्स मतलब जो गवर्मेंट नोटिफाइड कर रहे है तो गवर्मेंट ने नोटिफाइड जर्नल 28% वालों को करती होंगी ठीक है ना कि जिससे की गवर्मेंट को ज्यादा नुक्सान हो जाए तो उन्हें कह रखा कि तुम इसमें डेल नहीं क सकते हैं किसके लिए मैनुफेक्ट्र के लिए समझ आगे यह वाली गानिया नहीं हां इसके अलावा तुम पढ़कर आयते एक बार सेक्शन 27 मैंने तुम्हें पढ़ाया था सुरुवात में एक होता है ना कैजवल टेक्सेवल परसंट ठीक है जो तीन ही महीने के लिए कंपोजिशन नहीं ले सकता किलियर हो गई चालो अब हुआ क्या भी यह वाली सारी कंडिशन किलियर हो गई अब एक व्यक्ति क्या था तीक है ना एक व्यक्ति क्या था पैट्रोल पंप पे था पैट्रोल पंप की बात करनों इंद एक जम्पल ले रहे है अब तने में पता हैं पैट्रोल तो देखो इनके लिए ना चूट देदिया अगर जाएंगे तो टैक्स क्या हो जाएगा और अभी इनके पास दूसरे टैक्स लगते हैं जो जाता है तो एक वेक्ति ने क्या गड़ा पेट्रोल पंप पे क्या सोचा कि मैं भी कंपोजिशन लेलू क्या लेलू और श्यों ओग पत्रोल पर टो √ सब्सवरिंब्रीप हस जमार्ड उडे लेलू सकता है उस ребята का लोडरिखंक के लिए और पूरे साल में लुब्रीकेंट कंप इसकी सेल गड़ी 238- Self-JI और जो पैट्रोल बेचता था उसके पैसे भी इसी सेल में दिखा दी क्या बोला कि मैंने पैट्रोल सेल नहीं करा मैंने करा और पैट्रोल पर गवर्मेंट को टेक्स आजाता एक्साइज वैट मान लो 40% तो यहां पर यह कंपोजिशन वाला कितने दे रहा था 100% अगर मैं शराव की बात करुँ तो वह क्या कर रहा था कि बेचता स्रावता क्याता था लेकिन स्राव नहीं पेच यह चक्णा पेचा साथ हमां तो ग्वर्मेंट ने क्या का अगर तुम ऐसे प्रोड़ॉक्ट में डील कर रहे हो जिस पर जी स्ट नहीं है क्या बोला तो अगर देखो मैं तुम्हें सिंपली यह भी समझा सकता था यार जिस पर टैक्स नहीं है जी एस्टी में तो वह कंपोजिशन ले सकता लेकिन मैंने आपको क्यों बताया कि आप लोजिक समझ लो लोजिक से चीजों को समझ लो तो यह आपको रेस्ट्रिक्शन से याद रखनी है और आपको लोजिक भी क्लियर होना चाहेगी यह रेस्ट्रिक्शन क्यों है कोई डाउट यह तक मोलो क्लियर हो गया यह यहां पर गानी तो पहला आपको यह समझना होगा कि यह कंपोजिशन कैसी है ठीक है अब मैं तुम ते एक कॉश्च पूछूंगा एक्जाम में कॉश्चन आएगा और तुम कंफ्यूज हो जाओगे ठीक है आपको पता है जीस्टी यहां पर पैन नंबर है कपिल यहन का मैंने एक दिल्ली में ब्रांच खोल ली अपनी ठीक है लैट्स अपोज मेरा प्रोविजन स्टोर क्या ही मेरा प्रोव को ली यूपी में दिल्ली में मैं सेल करता हूँ 50 लाख रुपे की साल की और यूपी में सेल करता हूँ 70 लाख रुपे की सेल की तो बताओ क्या मैं कंपोजिशन स्टीम ले सकता हूँ है कि इ수िच्व एकनिन है कि अभी तक आपकर नए इसकिते अभी तक जितनी खुपंपॉसिचिंट स्किंठ कर आए हो तो बताौ क्या जिक्पत है मैं यूपी में दुकान खोल कर चेल कर दिल्ली से दुकान कोल कर दिल्ली में सेल कर रहो हूं, तो क्या दिक्कत है? हाथों पै नेगी है, तो क्या दिक्कत है? यहाँ पर भी composition ले रखा है, और यहाँ पर भी composition ले रखा है, तो क्या दिक्कत है? बोलो एक्जाम में ऐसा कुश्चन आएगा तुम करोगे नहीं अभी जितनी रेस्टिक्षिट्टन लगाकर आए हैं कोई रेस्टिक्षिंग्षिंज क्या है बताऊ कोई बैंड करती है टन उवर उसने क्या बोला था ठेट क्रोड से उपर नहीं होनी तो मैं टन नोवर कितनी तो मैं गुट्स बेच रहूं मैं कोई तंबागुक है नी रेस्टिक्टी गुट्स नी बेच रहा है समझा रही है मेरी बाद तो क्या मुझे मना है आंसर इस रेसे ना नहीं है तो एक्साम में अगर ऐसा कुष्यन आये तो घड़बड मत कर जाना उसने बोला था कि दिल्ली से यूपी नहीं वेच सकते इंटर स्टेट सेल नहीं कर सकते तो चैने दिल्ली यूपी हर्याना तीन जंग अपनी खोलू ब्रांच लेकिन मुझे टोटल टर्नोवर चेक करनी है टोटल टर्नोवर अब क्या हुआ तो एक दिल्ली में मैंने अपने एक बेटे को बिठा दिया बड़े बेटे को यहां पर यूपी में छोटे बेटे को मैं तो रेगुलर में जाओंगा मैं किसमें जाओंगा सैक्शन 9 मैं ने का वही तुछ आइसा क्यों गहता चोटे तुझे सेक्शन 9 में जाना पाच परसेंट पाराइप इस अथारा परसेंट उसने का पापा सब लोग कहते छोटा अदमी है छोटा अदमी है इस और मतलब तो चला जाती है इस तो नौर्मब चला जाए अब बढ़े बेटे के पास पास पर गया जो कि अपनी तो पचास लाग किशेल हो जाती है वह खर्चा वही कुछ तो मैं तो कंपोजिशन ही रहो हुआ है और यह किसमें जाना चाहरा है नॉर्मल में डिपार्टमेंट के पास गया पैन नंबर किसका है कि कबिल्यन का उन्हें का ऐसे नहीं हो सकता एक बाप दो बेटे अलग-अलग रास्ता यह मंजूर नहीं करेंगे कि दोनों को एक रास्ते पर चलना पड़ेगा तो क्या बोला कि अगर आपका पैन नंबर एक है तो आप ऐसा नहीं कर सकते एक रजिस्टेशन के लिए एक पोजिशन ले लो और एक के लिए नौर तो यह किसमें लिखा प्रोविज में लिखा किसमें लिखा कि प्रोवाइड ड़ेट वेर मोर देन वन रजिस्टर परसन तो दिल्ली और यूपी दोना लगलग रजिस्टर परसन होगे बाई बोलो जी है ना हैं विंग दा सेम पैन नंबर और पैन नंबर क्या था उनका सेम ता रजिस्टर परसंट नोट पी लिजबल तो ओप्ट प दो और फिश्고 में पुब ऑई नोर्म्हार गर मळक ऊगए नहीं जा सकता तो किलियर हूँआ सब किलियर वी हिर्शुएन टू तो कई शारि रेस्क्श्य है क्या है वही बरनाता कि बनलाता एक रज़ेयर और थकी नर्सेशुए Sid हुए है गोवर्मेंट से उन्होंने क्या करते हो तुम है गुट्स वालों को कंपोजिशन दे दी और हमें कंपोजिशन नीदी उन्होंने का तुम कौन करें हम सर्विस वाले है करें तुम्हें अगर कंपोजिशन देते हो तो तुम तो नुक्सान कर दोगैं क्योंकि उन्हों कर दो दो अपनको विना कम पोजिशन के और उन्होंने का भाई पहले न कुछ है आपको ऑगए कि खाने खाईि उन्होंने का सम्झाएं में ईंचोन सब्सेक्षव कर सब८्यार The का a taxable person to whom the provision of subsection 1 apply shall not collect any tax from the recipient कि जो भी वेक्ति composition लेगा वो कोई भी tax customer से collect नहीं करेगा जैसे section 9 वाले करते हैं यह सारा taxi अपनी जेव से ही देंगे उन्होंने का हम अपनी जेव से क्यों दे हैं उन्होंने का एक ही तो परसेंटे क्यों हो रहा है कि देड़ करोड की सेल पर कितना डेक्स देड़ लाक तो दे दे अपनी जेव से जब तो इतना benefits दे रहा है costing में अड़ कर लिए और मैं का चलो ठीक है हम अपनी जेव से देगे और आगे क्या लिख दिया एंड शेल नोट कलेक्ट एनी तेगे ना क्या लिखा एपलाई शेल नोट कलेक्ट एनी टैक्स फ्रोम्ट रिसीपेंट और सप्लाई मेड बाहिं और नोर शेल बी एंटाइटल टू टेक एनी क्रेडिट ऑफ इन्वी नहीं करेंगे अब यहां पर देखो बड़े मज़ेग फिर फार स्टोर वू उसकी है वहां उसकी जो पर सैल 25 civ की 28 28 28 की है ऐसे हो गी यह कि यह यह क्या घरता होगा चरyuर्णली एक करोड़ का माल खरीट के लाता होगा और कितने का सेल कर देता होगा एक करोड़ दस लाग का समझ पारे हो मेरी बात या निए जब ये एक करोड़ का माल पीछे थे खरीद के लाता होगा तो जिन भी कमपनियों से खरीद के ला रहा है वो बिल देती होंगी उस पर GST लगाती होंगी लेकिन अगर ये कमपोजिशन को सिलेक्ट करता है तो गोर्मेंट ने क्या कहा कि एक करोड़ पे जो तेरे पे ITC लगकर आया दस लाग रुपे का हम तुझे वो ITC नहीं देंगे हम वो ITC तुझे नहीं देंगे और अगर ये एक करोड़ कमल कितने में बेच रहा है एक करोड़ दस लाग में अगर ये समझ ना अगर ये GST में ही रेजिस्टर होता और नॉर्मल इस्कीम में होता तो इसे कितने पे टेक्स देना होता शरीफ दिफ्रेंस अपांट भी तो देना होता है नॉर्मल इस्कीम में ठीक है जो मार जाने उसका तो दस लाग पे टेक्स देना पड़ता है दस लाग पे मालो पाच परसेंट है टेक्स कितना जाता पचास हजार है या नी लेकिन कमपोजिशन में आने के बाद गवर्मेंट ने इसका ITC खतम कर दिया इसका ITC क्या कर दिया और क्या बोल दिया कि जो तुने एक करोड़ दस लाग की सेल करी है मुझे इसपे एक परसेंट देते एक लाग दस हजार तो गवर्मेंट खेल गई इसके साथ पहले टेक्स आरा था 50 और आफके सिप्टना ओर एक दस लेकिनि कि जिसके पीछेक्स यह इसको का बेशता है वह सामने वाले व्यक्ति ले लेंगे क्या लेंगे तो इसे कोई बैश्ट नहीं है तो अब यहीं बात करते सर्विस के एंगल से किसके एंगल से कि मैं आपको सर्विस दे रहूं आपको पढ़ाता हूं और लैट सब्सक्राइब डेड़ करोड़ है तो डेड़ करोड़ की टरन ओवर पर कितने लाग रुपया का जिस्ट्यों के आउटपुट 27 लाग का बोलो जी 27 लाग का हो गया अच्छा मैं सर्विस देने में इन्वर्ट सप्लाई कितने की लूंगा सर्विस के कैस में सर्विस के केस में Laparheart कि दोंगा तो government को कहना है कि हो सकता है कि जो यह इन्वर्ट शप्लाइए लो इस पर जीरो जीस पर जी एस्था हो जी नहीं पर जीरो और अगर हम तुम्हें सर्विस वालों कंपोजिशन के अंदर लियाएंगे तो हमारा कितने का नुखसान होगा 27 लाग में से तेड़ करोड पे कितनी देद होगे एक परसेंट देद होगे जादे से जाद है तेड़ लाग दो लाग तीन लाग अपने को इतना नुखसान नहीं लेना मैंने का गुट्स वालों को क्यो दिया उन्होंने का देखो गुट्स वाले अगर डेड़ करोड की सेल करते हैं तो उसे परचेज करने के लिए कम से कम एक चालिस का माल तो परचेज करेंगे एक बीस का माल तो पर्चेज कर रहे होंगे हो सकता है वो रजिस्टर हो तो वहां पर हम उसका ITC खा जाएंगे तो इसलिए गुड्स वालों में हमें ज्यादा नुकसान नहीं होगा समझ आ रही है खानी या नहीं लेकिन सर्विस वालों तुम में ज्यादा नुकसान है मैंने का फिर रेस्टोर रेस्टोर एंट वालों को देरिए यह कमपाच परशन लेते हैं क्यों पाइट आइटक्स ले मोटेक्स कीज़िए सब्जिए सब्हुन का मासालों पे मिलता था उसे छोड़ दिए लेकिन सकून की जिन्दगी जीरें कितनी थे खेंगा ह्पांच परसेंट तो सर्विस वालों की ढिंद की डिमांड ती बहुत से, नहीं है तो इन्होंने का फिर restaurant को क्यो दी तो इन्होंने का चलो ठीक है जाओ तुम भी खुश हो जाओ तुम भी खुश हो जाओ तुम भी खुश हो जाओ सर्विस वालो हम तुमें भी composition देंगे और इसके लिए एक नया section insert किया गया जिसका नाम था 10-2-a क्या था जी 10-2-a तो now there is a two scheme in composition first is 10-1 and second one is 10-2-a और ये 10-2-a किसके लिए होई services के लिए तो 10-2-a में rate क्या लख रखा हुआ एक परसेंट इन्हों ने का service के लिए पहले ही हम कितना रखें पाच तो तुम्हें बढ़ा के देंगे महंगाई बढ़ गई है च्छे परसेंट तीन परसेंट सीजेस्टी और तीन परसेंट एजएस्टी अब सर्वीस वालो ने का अब हमें कुछ restriction है क्या या विंदास कुछ भी कर ले उसने का तुम पर भी restriction है कि सर्वीस वालो अजय तुम्हें क्या लगता है एक वेक्ति वैपार करता है ठीक है न यह सोनू है और तुम क्या हो अनिल अब यहां पर एक खुबसूरत लड़की है ठीक है अब यह सोच रही है सोनू से साधी करूं या अनिल से साधी करूं इनके दोनों के financial समझना है ठीक है सोनू की डечение है करोड रुपे की शोनू बिजनिस में निए दो करोड डुख धी और सोग का प्रोफिट होता उस दो करोड की ज्ल में पांच लाख रुट ृट को अ pony कि से लो अनील देता सर्विस क्या देता यां जा चिस है कि घिस्श बीस और उस बीश तमे कुमा लेता आट लाग कि बड़ आतमी कौन सो नूं या अनिल कि लड़की कितसे साधी करें है अनिल ओ तो body तो तो गुंट्स के केस में तो लिमिट कितनी दो करोड भी कोई दिक्कत निया Μजरे हो तो गुड्स के में लिमिट हमारी कितनी थी 10 करोड तो तो इन्होंनने काव सर्विस के एक समें 20 लाग मिवनत हुथ तो इन्होंने का पहली restriction तो यही है कि तुम 50 लाग से उपर नहीं जाओगे किस से उपर नहीं जाओगे यह सोच लेना कि देड़ करोड की सर्विस देंगे वह देड़ करोड की लिमिट या 75 लाग की लिमिट किसके लिए गुड्स के लिए तो 10-2-a के लिए जो नई स्की में 10-2-a की क्या जी तो लोजिक के लिए रहा कि 10-2-a की लिमिट 50 लाग क्यों है क्यों कि किसके लिए इन्हों ने लिखके नहीं बताए कि सर्विस के लिए लेकिन यह कहते हैं यह सर्विस के लिए और हमारा इंस्टूट का इस याई मैटेरियल है वो भी यह कहता है कि सर्विस के लिए लेकिन इसे कोपी करा हुगा जो 10-1 की स्कीम है उसी के जैसे तो जब आप इसे पढ़ोगा तो आपको फील आएगा कि 10-1 पढ़ रहे हो ठीक है लेकिन कुछ चीज़ें लग है पहली चीज़ें लग क्या है इसमें रेट लग है रेट कितना तीन परसेंट पड़ाओ यह वाली स्कीम हां 10-2 तो जब भी किसी सेक्शन के बाद A B C लग जाए तो समझ लेना वो यह नया है समझा रहे है जैसे आपके मोबाईल में होता ना बीवी बीवी बीवान बीटू ठीक है मोबाईल नंबर सेव करते हैं तो जो टू नंबर मतलब नया वाला है तो समझा रहे हैं पापा लंडन वाले ठीक है ऐसे लोग पाग पता नहीं कैसे कैसे नंबर सेव करते रहे हैं तो टू है क्लियर हो गया तो इसके अब इसकी बीडिशन बढ़ेंगे तंचन मतलो तू नोट विद एनिधिंग कंटेंड इन दा कंट्रेरी कंटेंड इन सेक्शन बट सब्जेक्ट तू दप्रोविजन ओ सब्सेक्शन 3 और 4 वही लाईने आ रही है उपर जो टैन वन में थी ए रजिस्टर परसन नोट इलिजिबल इन्होंने का जो गरीब इनसान इलिजिबल न नोट एक्सिट 50 लाइक रूपीज जिसके टर्नोवर किससे ज्यादा नहीं होरी 50 लाइक समझ में आ रहा है यह मैं सोचना इसे भी बढ़ा दिया गया होगा अभी बढ़ाया निया इसे में ओप टू पे इन लीव टेक्स पेवल अंडर सब्सेक्शन 9-1 चार्जिंग तो 10-1 किसके लिए है बाई 50 लाइक वालों के लिए ठीक है जी और 3 परसेंट का सीजिएस्टी इसके लिए भी वही कंडिशन से एंगेज इन मेकिंग एनी सप्लाई और गुड्स और सर्विस्ट विचार नोट लाइविएवल टू टेक्स भाई तुम नोट लाइविएवल वाले में मच जाना ठीक है ऊपर बढ़कर आया हम दुबारा तो नहीं एक्स्प्लेन करना एंगेज इन मेकिंग एनी इंटर स् अगर तुम्हें यूपी गुडगामा जाने का शोख है तो नौर्मल में रहो एंगेज इन मेकिंग सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस्टू यी कॉमर्स ऑपरेटर के थू मत देना सब्सक्राइब यह मैं उपर वाली सारी चीज़ों को कोपी-पेस्ट कर दिया ठीक है त तो टूए में जो डिफ्रेंट्शेट पार्ट है वो मैं आपको समझा चुका क्लियर होगे यह कानि यहां तक इसमें कोई डाउट हो तो बोलो नहीं है इसमें कोई डाउट सब सेक्शन 4 में तुम्हें पढ़ा चुका बाइच एक परसेंट देना यह पाच परसेंट देना अपनी जेव से तुम क्लाइंट से कुछ भी कलेक्ट नहीं करोगे और तुम ना बिल ओफ क्या बोला जी बिल ओफ सप्लाई इशू करोगे क्या इशू करोगे टैक्स इन्वोई इशू ही नहीं करोगे तो टैक्स लोगे नहीं और आइटी सी हम तुमें देंगे नहीं समझ यह मत सोचना कि restriction शिरिफ subsection 2 में है 2a में है ठीक है आई टीची वाली restriction किसमें है फॉर्म ठीक है आप इन्होंने क्या बोला ठीक है न इन्होंने का भाई देखो बास सुनू जब आप composition scheme में हो चाहे 10 ब्रांच खोलो अपनी चाहे 50 अपने को कोई मतलब लेकिन सब की turnover बरना centralized calculate करते रहना और जिस दिन भी तुम्हारी turnover कहले तो इन्होंने क्या बोला कि पिछले साल में जादा नहीं होनी चीए अब एक वेक्ति ने का भाई पिछले साल में तो अपनी जादा है नहीं क्या बोला इन्होंने अपनी पिछले साल में turnover है एक करोड़ चालिस लग कब की बाद है 21 पिछले साल क्या हो गया 21 उसने का current year में कैसा करते हैं पचास करोड़ की turnover करते हैं कितने की घरते हैं क्योंकि यह turnover कौन सी चेक कर रहे हैं पिछले साल की उसने का ओ भाई ओ भाई रुख जा उसने का हम चेक करेंगे पिछले साल की तेरी पिछले साल की basis पर तुझे इस साल क्या दे दिया तो इस साल हवा में मत उड़ियो जिस दिन तेरी turnover जो हमने limit दी है चाहे वो पचास लाग है सर्विस के केस में चाहे वो आठ स्टेट्स के केस में 75 लाक है या वैसे डेड़ करोड है जिस दिन वो क्रोस कर जाएगी उसी दिन तू थे कहा ना कम पोजिशन से निकाल दिये जाओ ठीक है क्या लिखता है यह सब्सेक्शन द्री दा ओप्चन अवेल्ड दा ओप्चन गर्ण दा केस में भी सेल लेफ्स क्या हो जाएगा यह लैस्ट हो जाएगा सेल लेफ्स विद इफेक्ट फ्रों दा डे ओन विजड़ अग्रिगेट टौवर दूरिंगे फिनेशल एक्सीड दा लिमिट इस्पेसिफाइद अन्डर सब्सेक्शन वन वो सब्सेक्शन 2-a ए जिस दिन वो एक साथ हुई है तो सुबह तुम्हें डेली आके पूछना पड़ेगा अपने अकाउंटेंट से कि सारी टन ओवर में चोड़ो दिल्ली की उठाओ यूपी की उठाओ सबकी टोटल करके बताओ कितनी है समझा रहे हो क्योंगी जिस दिन आपकी डेड़ करोर स किससे बाहर हो जाओगे तो बाहर होके क्या होगा नॉर्मल में आजाओगे क्या होगे सब नॉर्मल में आके क्या होगा जो नॉर्मल टेक्स होगा वो देना पड़ेगा तुम्हें जो इस्कीम का बेनेफिट था वो नहीं मिलेगा समझाई बात या नहीं बोलो किलियर है तो मैंने आके गिने कि तेरे अकॉंट में इतने पैसे आ गए और तुम पोजिशन के लाएक है तो इस स्कीम के लायक है नहीं मैंने सोनु को देखा यह क्या करता है सीनियर सिटीजन बन जाता है जब ट्रेन में जाता है ठीक है ना तोपी लगा लेता है गंजे वाली एक लाठी ले लेता है बुड़ा का एक्टिंग कर लेता है एक दिन चेकर नहीं से बगड़ लिया अब पर आदे टिकट बजा रखे रहा सर सीनियर सेटीजन तो फिर क्या होता है उस केस में है फाइल लगते आता है तो इन्होंने का अगर तुम बहरुपिय बनकर काम करोगे मतलब कि तुम कंपोजिशन में हो नहीं और कंपोजिशन के मजे ले ये जा रहे हो किसी भी तरीके से और हमने तुम्हें पकड़ लिया तो हम तुम पर पैनल्टी लगाएंगे प्रोविजन ऐसे लगाएंगे जो सेक्शन सेवन्टी थी और सेवन्टी फोर में लगाते हैं तो क्या कहता है इप प्रोपर ओफिसर हैस रिजन तू बिलीव डैट एट टैक्सेवल पर्सन हैस पे कि सल्मान खान की मूवी देंगे तुमने हम आपके हैगों उसमें क्या था कि जहां पर लड़का डांस कर रही होती थी सल्मान खान की एंट्रीं इसी वहां पर लड़कों की तो वह बेस बदल के चला जाते हैं तो उन्हों ने का ऐसे नहीं करना तुम इलिजिबल हो इनी त तो तुम यहां पर आनाइवत नहीं तो पिटाई होगी समझ आ रहे हो तो ध्यान से कई भी-कभी पब्लिक पैलेश में वोश्रूम भी जाने पहले देख लिए अगरो लड़की लड़का ठीक है जो लड़के वाले उसमें जो मैं तो देखते जाता हूं कई बार तो हो और अंदर आगे तो पिटाई होगी कैज होगी डिस्पाइट नोट बिइंग लिजिबल सच पर्शन सेल इन अदिशन टो एनी टेक्स डैट में भी पेबल भाई अंडर एनी अदर प्रोविजन ओप जिस एक्ट नाइन वाला टेक्स तो लही लेंगे और साथ में भी ला होगे ठीक है ना तो मापर तुम पर पैनल्टी भी लगेगी तो किलियर हुआ कंपोजिशन या नहीं हां पूरा सेक्शन किलियर होगे अब इसकी कुछ बाते रूल से मैं आपको बता देते हैं लेकिन इसकी एक्स्प्लेनेशन मैंने आपको नहीं कराई एक यह वाली एक्स क्लियर हो जाएगा फिनिश अब यह जो क्लैरिफिकेशन नहीं से जरा समझना है जब मैं आपको चार्जिंग सेक्शन पढ़ाता हूं तो महां पर मैं एक चीज बताता हूं कि तुम्हें बिजनिस कर रहे हो बिजनिस का तुम्हें करेंट अकाउंट खूर लखा है एक कले लिएंड़न का सवीं खोलता हूँ कि और अपने पैसे किसे देता हूँ कि जाओ मेरे पैसे रखो ठीक है तो बैंक क्या करता है बैंक क्या करता है जरा ध्यानसे स्मझना है इस बात को वहों लोग को डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं बैंक क्या करता है मेरे पैशे को यूज करता है और किसी दूसरे को दे देता है मुझे 4% का भ्यास देता है सामने से कितने लेता है तो बैंक बैंक ने भी लॉन दिया किसे सोनु को तो यहां पर service provider को ने बैंक या सोनु और service receiver को ने किलियर है अब कपिलियन बैंक में पैसे जमा कर रहा है कि कपिलियन एक तरीके से पैसे दे रहा है किसे बैंक को और बैंक उसे क्या देता उसके बदले में बैज तो बताओ यहां पर सर्विस प्रोवाइडर को नहीं अब भी बैंक है कमाल की बात देखो यहां पर सर्विस प्रोवाइडर को नहीं मैं सर्विस प्रोवाइडर हूँ तुम हलके में ले तो अपने आपको हलके में मतलो तुमने बैंक को पैसे दिये जा तुभी क्या रखेगा तेरे यहां मैंने पैसे रखे और हर तीन महीने में इंट्रेस्ट देतरी हो तो तुम क्या हो सर्वीश प्रोवाइडर और बैंक क्या है सर्वीश रिसीवर है या नहीं है तुम्हें यहां पर डाउट नहीं होता जब इधर पीछे लेकर आ तो डाउट हो जाता है अरे तो तुम अपना दिमाग लगा है इस बात को डाइजेस्ट करो तुम भी बड़े आदमी तुम सर्विस प्रोवाइडर हो और अगर तुम्हें कमपनी का एक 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 शेयर कर लो मैंने इंडिस्ट मेंक केश भरीदल ले पार जब इम जाता था कहते को होन तुम मैंने का मालीक था मालीक होल तुम एंपलोईयों सब तरीकेव वे काम करो कि क्या नहीं हो कि एक जाता है यह नहीं कर दो यहां पर कपिलियन के सर्विस प्रो पढ़े इस बात को पहले माननू नहीं ल çok nice Hank us k Fallout को ने कपम द्रैंज सर्विश्व प्रोवाइडर रहे है और सर्विश favor को ने बैंक कॉपिल सर्विश दे रहा क्या दे रहा कपिल कॉपिल सर्विश दे रहा है किस चींज की डिपोजिट्स की की कि कुपिल अपने वैसे deposit करता है bank को और bank उस पर ब्यास देता है अब जैसे ही capillian service दे रहा है composition scheme कह रही है तुम service दे ही नहीं सकते है क्योंकि composition scheme subsection one वाली क्या कहती थी कि तुम service नहीं दे सकते या फिर बाद में जब amendment करीब प्रोवीजो ले कर आए तो कितने की दे सकते हो तेक है पाच लाग और दस परसेंट मैंने का सर यह मेरे को बैंक से ब्याज आया 200 रुपे क्यों चिंदी-चोरी की बात कर रहे हो कि रहे 200 तुझे लिए सब्सक्राइब कर रहे तो अगर किकती को पैशा दे रहा है तो गवर्मेंट ने कहा कि कि यह एक turnover है लेकिन हम इसे calculation में include नहीं करेंगे तो क्या डाली explanation पढ़ो अब ज़रा इस explanation को जो मैं तुम्हें बढ़ाना चारू for the purpose of second provision for the purpose of second provision second प्रोविजों कौन सा मारा है ठीक है यह जो पाच लाख वाली calculation चल लिए the value of exempt supply of service provided by way of extending deposit क्योंकि जो हम बैंक को service दे रहे होते हैं यह exempt होती है इंट्रेस्ट वाली service क्या है एक्जम्ट है जब आप exemption का chapter पड़ोगे तो महाँ पे clear कि बैंक को अगर आप बैंक आपको ब्याज दे रहा है तो वह exempt है बैंक ब्याज ले रहा है वो भी exempt तो इन्होंने बोला for the purpose of second proviso the value of exempt supply of service provided by way of extending deposits loan or advance insofar as a consideration is represented by way of interest जहां पर consideration तुम्हें किसमें मिल्ला है इंट्रस्ट में मिल्ला है और discount shall not be taken into account for determining the value of turnover in a state कि वहाँ पर आप turnover की calculation में से include नहीं करोगे और यही वाली explanation इन्होंने last में दी है for the purpose of computing aggregate turnover जहां पर आप aggregate turnover calculate कर रहे हो पचास लाग कुछत्र लाग देड़ करोड of a person for determining eligibility to pay tax under this section तो aggregate जो turnover होगी उसमें एक आप यह वाली चीज़े include नहीं करोगे एक्जम्स अप्लाई ऑफ सर्विस भाई extending deposits एडवांस ठीक है यह वाली जो explanation है यह मैं आपको एक example से समझांगा है clear हो गया यह तो भाई अगर आपके example में एक्जाम में कोई question आए कि आपको interest income भी आती है तो आप उसे calculation part में नहीं लोगे समझा रहा है अब में last वाला आपको part समझांगा और इसका analysis नीचे दिया हुआ है ठीक है न एक तूसरी explanation यह है ठीक है यह वाला भी मैं आपको समझांगा ठीक है यह basically 10 2a के लिए ज्यादा relevant है ठीक है न उसके basis पर मैं आपको समझांगा बागी clear होगे आपको part या नहीं तो अब आप अगर analysis देखोगे तो आप analysis खुद भी बढ़ सकती है ठीक है analysis पढ़ने में कुछ नहीं है फिर भी मैं देख लेता हूँ कि analysis में कुछ छूटा तो नहीं है मैंने आपको पूरा section जब कराया तो पूरे analysis एक साथ करा दिए फिर भी आप देख लो जो जो चीजे मैंने आपको बताई है वो सारी चीजे है ठीक है ना कि यह जो composition scheme है क्या है एक alternative method है ठीक ना किसके लिए स्रीफ small taxpayer के जिसकी जो turnover है वो एक prescribed limit तक है ठीक है ना जी the objective क्या है कि simplicity लाओ तो सर सिंप्लिसिटी क्या होता है composition में तो जब आप से कभी कोई पूछेगा हाला कि जब आपने GST returns का chapter पड़ा तो इसमें simplicity क्या आ गई इसे ना return साल में एक बार बरनी होती है annual इसकी return का नाम क्या होत 一切 है तो सिंप्लीशिटी और टेक्स की पैमेंट कैसे चरणी पढ़ती है quarterly क्यानी पढ़ती है क्वार्टरली कैसे सी एमपी जीरो एट से कैसे है ठीक है हर तीन वहिने में एक बार प्रिमिंट करनी होती है तो सिंप्लिसिटी है या नहीं है अच्छा और मजे की बात क्या देखू ठीक है न इनके पास जो टैक्स पे करना है क्या जी रेस्टोरेंट वालों के लिए 5% और वैसे एक परसेंट ठीक है टन ओवर की लिमिट इन्होंने डेड़ करोड दे दिये वह हमने बता दिये ठीक है न अब यहां पर जो यह नई सर्विस वाले को लेकर आयते उनके लिए क्या है 6% लेकिन यह कब आई है बाद में किसके लिए यह फोटोग्राफर के लिए ठीक ह किस तरह के सैलून वाला हो गया टेलर हो गया ठीक है न जी इनकी सिंपल लिटन है और क्वाटरली पेमेंट होती है इसमें तो कोई दिक्कत नहीं यह मैं आपको बता चुका हूँ आजी हां इन्हें इशू क्या करना होता है इसके अलावा क्या है इने परसंटेज से टेक्स है ना जी और वो जो परसंटेज हो हमारे रूल में लिखी हुए किसमें लिखिया जी रूल में ठीक है अभी दो तरह की कंपोजिशन इसकी माप पे हो गई एक तो टैन वन टैन टू के अंदर जो गूर्स के लिए और टैन टू वाली को किसके लिए बोलते हम सर्विस के लि प्रश्वति ऑफ्लते हैं यह आपको मैंने पढ़ाई दिया नक्से पर दिखा दिए थी मैंने इदर की उत्राखन और बाकी साथ मांकी ठीकर वैसे इस पेशल केटेगरी असाम ऑँ हमाचल भी और जंबो एंड कश्मीर भी थे लेकिन उस 11 में से 3 में अपने को फ़रक निपर लेकिन बाखी आट का कैइट है समझ में आ गया बोलो है और यह सारी लिमिट किसके बेसी दिखी जाएगी पर नंबर पर ठीक है तो आप यहां पर जब भी कोशन पूछे तो आप बता सकते ओ कोश्चन है मैं नहीं चाहता कि तुमें से पढ़ो ठीक है ना चिंटु का मतलब आसान है तो पढ़ना चाहोगे तो पढ़ लोगे इसमें एक कुश्चन आएका बहुत बढ़िया वह मैं आपको पढ़ाना चाहता हूं ठीक है अब यहां पर जो बात करते हैं एग्रिगेट ट लोब बताना चाहरों थिके एक समझना रूण सेवन का इंपोर्टंट पार्ट च्या गयता है हम रेट बताएंगी शक्ष् Cour möंष कई रहे पसकेहर लेकिन टा ने maximum क्या बोला था तो अगर हम restaurant service की बात करें तो जो maximum था इन्होंने वहीं बोला ठीक है अगर हम बात करें any other supplier की किस की जी इनी other supplier मेंभी कितना था 20% तो इन्होंने कितना लिख्वा है आदा पर संट लेकिन जो manufacturer के लिए rate था किसके लिए rate था जी हम वहां पर कितना लिखा वाता याद करो 1 प्लस 1 2 परसेंट लेकिन इनों ने जब नोटिफाइड करा तो कितना करा स्रीफ आदा परसेंट नोटिफाइड करा कितना स्रीफ आदा परसेंट तो इसका मतलब प्ला ठीक है जीरो पॉइंट फाइड टिएम प्लस में लेकिन इस मेरा एक अंतर है जो यह आदा परसेंट का रेट मैनुफेक्चिरर्स के लिए है और आदा परसेंट का जो रेट ट्रेडर्स के लिए इनमें एक अंतर है इसमें अंतर समझे रेट में क्या अंतर है दोनों में अदा आदा अपरसेंट बोला इन हो ने लेकिन इसमें कमी क्या करिया इन होने यह जब कहता है कि अगर होगा किसी भी ऐइटम का में तो वो जो आदा पर संट देगा बशपन कर देगा किसका लेगर वह आंपर सेल्ट देगा को टेक्स सेबल सप्लाई को सब्सक्राइब यहां पर इस चीट को समझ लो अगर आप मैनुफेक्चरर हो तो किसका दोगे टर्न ओवर का आप मालो एक मैनुफेक्चरर ऐसा है जो दो गुड्स बनाता है एक टैक्सेवल और एक एक यह 40 लाग के बनाता है यह सतर लाग के बनाता है तो टोटल टर्न ओवर कितनी हो गई तो इसे जो वन परसेंट देना किसका देना है एक दसका जबकि इस पर टैक्स रेट क्या है जीरो लेकिन फिर भी से क्योंकि यह कंपोजिशन के मज़े ले रहा है और यह मैनुफेक्चरर है तो इसे डंडित किया जा रहा है और अगर इसी की जंगापर ट्रेडर होता कौन आता जी कि ट्रेडर होता तो किसका देता स्रीफ इस तो यह इंपोर्टेंट है यहां पर आपको कंफ्यूज करके कॉश्चन एग्जाम में आ सकता है समझ आ गई यह वाली कहानीया नहीं बोलो ओ टिक है तो यहां पर एक एग्जामपल दिया तो ट्रेडर के केस में एक्ज 10% का एत क्लिए॔bn फो सर्फिस वालों के लिए थी जी इंपोर्टेंट है यह इंपोर्टेंट एक्जामपल है जो को समझाना चाहिए ठीक है एक फोटोग्राफर है चंपक अब यह चंपक फोटोग्राफर है समझ ला जब यह 10-2-1 इस्कीम आई तो इसे लेकर बड़ा दिक्कत ही दिक्कत क्या है कि इन्होंने क्या बोला कि पिछले सब्सक्राइब करें चाहिए पचास लाग से उपर नहीं होने चाहिए तो मान कर चल लें जो चंपक है इसकी फिनेंशल यह कि 21 में कि टर्न ओवर कितनी थी तीस लाग थी अब हो सकता है कि चंपक नया बिजनिसमें भी हो जब इसकी टर्न ओवर तीस लाग थी या और सिंपल करते तो मैं तुमारे लिए एक्जांपल थोड़ा था तीस लाग नहीं लेते इसे ले लेते कि 15 लाग ले लीते कितनी ले लेते क्योंकि 30 लाग अगर हो जाती तो फिर तो इससे रच सबस्टेशन कराना पड़ता न क्योंकि सर्वीस के लिमिट कितनी है विस लाग है न तो हैम मानकर चलें यह तो इसकी टरोवर 15 sido यह इसने बिजनिसी कप से श्टार्ट कर रहा एक42022 से थे अब ये बिजनिस अपना श्टार्ट कर रहा है झीलैंग तो यह कह रहा है बैस सब मैं बिजनिस कर रहो मुझे सला गो थी पेख़ो तक तो तुम्हें कोई GST ले नहीं कि उसे का यह यह लिए करता रहा कॉर्ध yarn तक आकर सी तचिए उन तक आकर इसकी तर्न अवर कितनी हो गई बीच लाग मैंने का भाई तुमें रई की बीस लाक बहुता है तुम लाइबल टो हो गया nya रूजा र्रेज्जिटेशन के लिए अगे की से लो मैं एक्स निल हो घ्रैयर कम पोजिशिशन की लिए सब्सक्राइब करने लगा और इसने जो काम करा जुलाई अगस सितंबर में 30 सितंबर तक इसका काम कितने अब पहला कोश्यन यह है कि जब इसका काम यह तक पचास लाग और एक जुलाई से 30 सितंबर को क्योंकि से क्या करना होता है को ट्रली पेवेंट करनी होती है तो अब यह सितंबर में खड़ा है और अठारा अक्टूबर को इसे टैक्स पे करना है सी एंपी जीरो एट वह कितने अवांट पर करेगा पचास लाग पे या तीस लाग पे हाँ पचास लाग पे छे परसेंट जमा करेगा या तीस लाग पे कि आंसर इस तीस लाग क्योंकि भाई 20 लाग तो सब कोई बेनेफिट मिलता है मुझे क्या लग मिला एक्जेंट नी मैं तो लाइबल ही नहीं था मैंने तो रजिस्टेशन ही नहीं कराया तो मैं कि टेक्स क्यों दू तो यहां पर वो तीस लाग पे कितना टेक्स देगा भाई शेपर समझागी अब तीस सितंबर को जब वो खड़ा है और वो फिर तुमसे सला मांग रहा है करा भाई सब आपने बोला था कि पचास लाग तक ही कोई वेक्ति टेन टूए ले सकता ह पचास लाग तक ही क्या ले सकता है टैन टूए लिखा था ना हमने सेक्शन में बढ़ा था कि जिस दिन भी पचास से ग्रोस हो गई तुम नॉर्मल में आ जाओगे तो अब मैं आगे का बिजनिस जो करूंगा तो क्या मैं कंपोजिशन ले पाऊंगा या नहीं मैं नहीं ल क्या प्चास लाग की इसा नुमिन लॉख करेंगे क्या एक अप्रेल वाली से भी एडड करेंगे या नहीं यहीं वाली करेंगे क्यों टेक्स देते समय तो तुमने यहीं वाली गरी दी तो अब composition की turnover calculate करते समय ये वाली देखेंगे या पूरी total देखेंगे तो यहाँ पर पूरी देखेंगे यहाँ पर क्या देखेंगे और एक October से उसे क्या आ जाएगा नोर्मल स्कीम क्या जाएगा तो जो मैं दो explanation आपको छुड़वा कर आया हूँ यही दो explanations आपको यहाँ पर पढ़नी है क्या कहता है explanation 1 for the purpose of computing aggregate turnover of a person for determining his eligibility क्या determine कर रहे है है मुसकी eligibility कर रहे है to pay tax under this section the expression aggregate turnover shall include कि जब आप aggregate turnover include check करोगे कि section में वह applicable है नी शैल इंक्लूट the value of supply made by such person from the first day of April क्या आप उसकी turnover कहां से calculate करना एक April से financial year up to the date when he becomes liable for registration under this act ठीक है ना जी किलियर है समझ में ही मेरी बात या नहीं अब दूसरी explanation क्या कहता है for the purpose of determining the tax payable जब आप उसका क्या निकाल ले हो tax payable निकाल ले हो the expression turnover in a state आप किस पर निकालते हो state की turnover पर निकालते हो नहीं तो कहता है the expression turnover in a state or turnover cell not include कौन कौन सी चीज़े include नहीं करेगा supply from the first April financial year up to the date when such person becomes liable under this act और जो हमारा extending deposit था एक्सम्स तो किलियर हो गई एक्स्प्लेनेशन तो मैंने यहां पर छोटा लिखा है पचास लाक की लिमिट के लिए तो एड़ करेंगे और टेक्स लेने के लिए बीस लाक एड़ नहीं करेंगे नट सेल में इन एक्स्प्लेनेशन का यह परपस है समझ आया भाई या नहीं आया बोलो हां जी तो मैंने आपको जो रेट था वह भी बता दिया इसमें रूल्स और भी है ठीक है भाई यह टेंट टुए में मैंने आपको अंतर बता दिया था तो लगबग वही सारी एकिए जो रेस्τιुटिड है तो आइस्क्रीम रेस्टिक्टिड हुरे पान मसाला रेस्टिक्टिड है तंवाकोर AZ सिटिक्टिड है और रे हुद में कहुद्ध है को यह लुद्वाटर में लेकिन आव्ट्वार्ट नहीं देश्प było है तो यहां पर लिखा हुआ है कि तो मैंने लगबग आपको पाच लाख वाली लिमिट भी चेक करा दी थी अच्छे एक्स्प्लेइन करा दिए पाच लाग और टैन परसेंट विच्वर इस आयर दुबारा कराने की नीड है क्या इसका एक्जामपल इन्होंने दिया हुआ है अगर आप देखना चाहें तो वह चीज देख लेना आप टीक है ना जो मैंने आपको रेस्टिक्शन्स बताई है वह सारी की सारी रेस्टिक्शन्स में आपको पढ़ा चुक हूँ ठीक है आइस क्रीम पान मसाला यह वाले गुड्स अगर आप मैनुफेक्ट्र करते हो क्या करते हो जी ट्रेडिंग में कोई लेकिन किसमें मैनुफेक्ट्र तो मैनुफेक्ट्र आप इस चीज को समझना कि मैनुफेक्ट्र पर रेस्टिक्शन है टेडर पर नहीं साथ में अगर उसके ओपर कोई 9394 का आर्सम लग रहा है वो पे करेगा पर उसका ITC नहीं लेगा मैं प्रोविजन स्टोर वाला हूँ मैंने ट्रांसपोर्टर की सर्विस ली मैंने एड़ोकेट की सर्विस ली तो मुझे 9394 में आर्सम देना पड़ेगा बट उसका ITC में नहीं लोगा दूसरी चीज क्या है यह मैं आपको बता चुका हूँ वो क्या करेगा अपने माथे पर लिखकर घुमेगा माथा मतलब ज लेनी कि टेक्स कलेक्ट करते हैं और जहां भी वो लिखेगा अपना नाम साथ में लिखेगा मैं हूँ कंपोजिशन टेक्सेवल परसन हर नोटिस पर हर साइन बोड पर यह चीज़े वो डिस्पले करेगा क्लियर है या नहीं है बोलो जी आप इसका जो है यह प्रोसीजरल पर्टल पर यह सारी चीज़े कैसे होगी तो जब भी कभी मुझे कंपोजिशन इसकीम लेनी है तो मैं पोड़ को बताऊंगा कि मैं पोजिशन ले रहो तो प्रश्चन कभ ली जाएगी या तो भाई सुरुवात में जब रिजिश्टेशन ले रहो तो महीं पर ऑप्शन आ किसमें आ जाओगे कि अगर तुम्हारा चलते चलते मन बन जाए मतलब तुम अच्छे खासे नॉर्मल में किसमें हो जी अच्छे खासे किसमें हो नॉर्मल में अब वह खार भाई अबना मैं कंपोजिशन लूँगा कब इसकी गल्फ्रेंड का बर्डे था कब कब ता सोनू तीस अक्टूबर को इसकी गल्फ्रेंड का बर्डे था इसने सोनुने पूछा मांगो क्या मांगती हूँ इसने का मैं यह मांगती हूँ कि तुम ठीक है ना तुम तुम कंपोजिशन में आ जाए ठीक है ना तुम किसमें आजो कंपोजिशन आजो बशाज ही मांग पूरी करतो कैई ठीक है में कल से कंपोजिशन में आजोंगा एक नॉमबसे यह गोवर्मेंट के पास और इसने दिका है साहब मुझे किसमें न है कंपोजिशन में उसने का फुरसत आज नहीं 31 मार्च कौनक अब वो कहता है एक तो composition में आएगा girlfriend के कहने पर हमें नुकसान दे रहा है और वो तुछ चाहता है आज से हम तुझे composition दे दे वो कहता है कि composition में आने के तीके रास्ते बहुत है लेकिन जाने का रास्ते नहीं है तो क्या कहता ये कि यहाँ पर इस बात को समझ लो जब भी कोई व्यक्ति कमपोजिशन सोचेगा तो गोश्मेंट का नुकसान हो रहा है तो वह क्या करेगा साल के सुरुवात में किसमे आएगा जी साल के सुरुवात में तो एक अपरेल से हमेशा कप्षाएगा वो और इसकी हमारे को March के महीने में ही दे देगा इसकी intimation कब दे देगा March के महीने में ठीक है तो a registered person who wants to pay tax under scheme sale electronic file intimation ठीक है prior to the commencement of financial year which such option is excited तो beach में नहीं जा सकते हैं किस में नहीं जा सकते हैं beach में नहीं जा सकते हैं clear हुई है वाली बार कि अगर आपको composition में जाना है तो आप beach में नहीं जा सकते सालवा के शुरुवात में जाओगी फिर उसके बाद कि ऐसा भी तो होगा कि तुम्हारे पास ITC होगा बहुत सारा कि यादा रहा है section 18 पड़ाया था मैंने तुम्हारे पास ITC होगा बहुत सारा क्योंकि तुम नॉर्मल में थे और अब किसमें जा रहे हो तो क्या तुम्हें याइटीसी वापस नहीं करना पड़ेगा बोलो यस तो आपको एक form फाइल करना पड़ेगा जिसमें आप ITC वापस करोगे ठीक है ना तो हम input text credit के chapter में उसे पढ़ाते हैं लेकिन यहां से link कर रहो कि अगर आपको composition जानी है पहली बात साल के सुरुवात में जाओगे इंटिमेशन पहले दोगे और जो हमार आइटीसी है वो हमें वापस करके जाओगे समझा गई यह वाली बात ठीक है तो आप composition कभी भी लेना लेकिन मिलेगी आपको साल के सुरुवात से लेकिन इसके उल्टा अगर कोई पूछने लगे तुमसे किसा मैं composition में नॉर्मल में जाना चाहता हूं जब तेरी इच्छा आजा वेलकम बल्गे हम तुझा आइटीसी भी देंगे इस्पेशल आइटीसी देते है ना उसे सेक्शन 18 से तो composition लेवी की वैलिडिटी क्या है सबको पता है वैलिडिटी भाई जिद दिन भी तुमाई turn over cross हो गई वैलिडिटी खतम ठीक है न जी किलियर है बोलो यहां पर कोई दिक्कत हो तो हां तो मैंने आपको यह पूरा का पूरा composition इसकी पूरा समझा दिया इसमें किसी को कोई point out हो तो मुझे बताना कि सर बाकि इसमें एक बार इसे रीड कर लेना हां इसमें एक important चीज और आप मैं आपको बता देना चाहता हूँ इसमें क्या है कि यह वाला जो हम study material पढ़ रहे हैं ठीक है इसके अंदर लिखा हुआ है कि भाई यह ठीक है न मई तक के लिए applicable है तो सर नमबर के तो मैंने पढ़ा दिया तुम्हारे को मई 22 वाला पूरा study material नमबर 22 में देख लेते composition में क्या चेंज हुआ है तो composition के अंदर क्या चेंज हुआ है तो इसमें तो इसमें मैंने क्या बोला था कि यह क्या करते हैं जो manufacturer है जिनसे इने ज्यादा नुक्सान हो रहा होता है जैसे किस पर हो रहा था आइस क्रीम पे तमाकू पे उन्हें ने का तुम composition नी लोगे और अगर हमारा बस चला तो हम इसे क्या कर देंगे बार बार इनको देखके बट्था मत कह दें तो उन्होंने क्या बौला कि यूपी बिहार वाले जो तो जो इन्होंने पहले चार लिस्ट थी कि तुम लोग पहले क्या था यह चार लोग थे जो composition में नहीं आ सकते थे बाद में इन्होंने notification डालकर इन चार गुट्स को और ले गए कि तुम भी manufacturer अगर आप हो तो इन्होंने इकतिस तीन दो हजार वाइस को यह notification लाए और क्या बोला कि तुम भी composition में नहीं जा सकते तो यह commitment है तो आप से पूछा जा सकता है तो प्रोडक्ट के specific नाम से तो पहले चार प्रोडक्ट थे तंबाकू था पान मसाला था आइस क्रीम था यह और अब चार के बाद चार और आ गए इनके building bricks टिक है न रूफिंग टाइल्स टिक है जो भी यह होता है टिक है न एस ब्रिक्स टिक है तो यह मैंने आप को जो भी अवेंट्मेंट होगी सीए इंटर के अंदर वह आपको सारी की सारी बताते रहेंगे समय टू समय ठीक है तो यह हमने लगबग इसे कराने में लगबग तेड़ गंटे का समय लिया लेकिन आपको निटर को पूरा गया होगा टीक है अफ grid किस्टन अंसर इसके होगे तो हम नैक्स्त वीडिओ में आपको बता देंगे कि यह कोश्चन है हाला कि दो- vertices मैंने आपको वैसे के लिए ह olan की बता दिक नलेकिन कोश्च्ण अंसर के लिए explorative के लिए हम ब्रक्टिस के